नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल आओ देख्वाल मिक्स में दोस्तों जैसे कि आप लोग को पता है मैं हरे को नस्पतियों की जानकारी आप लोग को देता रहता हूँ तो आज भी मैं आप लोग के लिए लाया हूँ एक बहुती सुब और पवित्र पेंड जिसका नाम है बेल का पेंड और इस बेल के पेंड को सभी भारतियों को भली भाती पता होगा इस बेल के पेंड के बारे में ज्यादा कुछ नहीं लेकिन थोड़ी भारतियों सभी लोग जानते ही होंगे इसलिए आज मैं आप लोगों को इसके वो जानकारी बताने वाला हूँ जो सायद आपको नहीं पता होगा तो आप वीडियो को लाश्ट तक देखते रहिए और इस वीडियो की जानकारी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक जरू कर देना और हो सके तो सेयर भी करना और हमारे चैनल में अगर पहली बार आए हो इस वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहना ताकि आप से नहीं नहीं आउसधियों की जानकारी छूट न पाए और आप हमेसा लाब लेते रहें तो चलिए बिना देर किये हूए आज आप लोग को बताते हैं बेल पत्र के और बेल की जवर्दस्ट पायагते तो दोस्तों आप लोग इस बेल के पेल को देखते रहीए मैं आप लोग को इसके अवसधिय गुर बता रहा हूँ इस बेल के तनों में याने टहनियों में मोटे-मोटे काटे पाये जाते हैं जो की कान को छेदने के लिए बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि इससे कान जब छेदा जाता है तो कान में जो इंट्रेक्शन होता है पंग जाता है कान या फिर किसी भी प्रकार का जो बाद में घा बन जाता है वह नहीं होता है इस बेल के काटों से कान को छेदने पर ये इसका काटों का आदा हो गया अब मैं आप लोग को इसके बेल के जो फल होता है कच्चा हो या पका हो आप दोनों का समान रुप से उपयोग करके फायदे ले सकते हो जैसे आपको कच्चा बेल मिल जात या फिर आपके आसपास में है तो उसके गुदे को निकाल करके सरवत बना करके आप पीते रहे हैं आपको दिल की बिमारी कभी नहीं होगी आपका हाट कभी फेल नहीं होगा हाट अटेक की समस्या होगी ही नहीं आपको गर्मियों के मौसम में भी इसको सरवत के रूप में ब बहुत जल्द अब इसकी बेल की च्छाल की यानि पेंड की जो च्छाल होता है उसकी बात करते हैं आवसदी गुर के बारे में बताते हैं आपको तो इसका जो बेल की पेंड का च्छाल होता है वहाँ भी बहुत ही अत्यामावसाली दवा की रूप में प्रयोग किया जाता है यहां रक्त सोधक होता है, खुन को साप करने की अद्भूच सक्ती होती है इसकी छाल में इसकी छाल को अगर रात में डुबो करके सुबह उसका पानी पीते हो तो निस्चित रूप से यहां आपके आतों की सफाई करेगा, पेट के रोक को दूर करेगा और आपके खुन को साप करेगा, अगर इसी तरह से आप इस बेल के छाल को काड़ा बना करके पीते हो सर्बत बना के या फिर उसको काड़ा बना करके, तो उससे भी आपको रक्त दोस्त से मुक्ती मिल जाएगी और आपके पेट की समस्या खतम हो जाएगी अब इसके पत्तों के फायदे में आप लोग को बता देता हूं दोस्तों बेल के पत्तों के फायदे आप बेल के पत्तों को सुखा करके भी ले सकते हो चुरन करके पाउडर करके या फिर इसको ऐसे ही कच्चा चबा करके खाा करके भी ले सकते हो जैसे कि आप नोग को पता ही होगा कि भगवान भोले नात के उपर बेल पत्र चढ़ा you hal자 तो हमारे हिंदु धर्म अगर आप परसाद के रूप में सेवन करोगी भगवान का बहुले नाथ का परसाद समझके तो निस्चित रूप से आपको बहुले नाथ का आसिरवाद मिले ना मिले लेकिन इसके बेल पत्र का जो सदी फाइदा है वहाँ आपको जरूर मिल जाएगा तो निस्चित रूप से यहाँ आपके सरीर की असुद्धियों को साप करेगा, सरीर के खून में बढ़ी हुई गर्मी को खत्म करेगा, खून को साप करेगा, पिंपल मुहासे जो निकलते हैं वहाँ निकलना बंद हो जाएगा, अगर आप बेल के पत्ते को खाली पेट खाते तो आपको सुगर की बीमारी कभी नहीं होगी, हाट की बीमारी कभी नहीं होगी, धातु प्रमेह की रोक खत्म हो जाएगा, और सिग्र पतन स्वपन दोत भी आपको कभी नहीं होगा, अगर आप सुबा पत्ते नहीं खाना चाहते तो कोई बात नहीं, आप पत्तों को हण फिर कोट Зटीबा आपकी जो बढ़ने की समस्या हो नहीं बढ़ेगी आपकी कि चर्विभी घंशा समानने रहेगी या फिर जादा हो गया है तो वह घड़ जाएंगा चर्वी को भी वहह थी अच्छे रहे एन देखाते रहोगे या फिर इसका सरबत पीते रहोगे, इसके पत्तियों का रर्श निकाल करके पीो, जाहे पत्तियों को काढ़ा बना करके पी Odd Erfahr ke पियों, खाली पेट सुभा ऐसे ही बेल पत्तरा खाओ. मतलब किसी भी तरह से आपको बेल पत्य कम से कम दो-तीन बेल पत्ये एक दिन में सेवन करना ही करना है तब जाके आपको इसका बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा अगर बेल पत्यों के आप चमत्कार देखना चाहते हैं पांच से दस मियट में आपको पूरी तरह से राम मिल जाएगा आपको यह चमतकार की तरह ही लगेगा इसी बेल पत्ते की रस को निकाल करके दो चमच की मात्रा में अगर सफेद पानी लिकोरिया की समस्या जिन महिलाओं को रहती है उनको अगर पिलाया जाया खाली पेट सुबा साम तो निस्चित रुप से उनका प्रदर प्रमेह सभी खत्म हो जाते हैं जाते जाते आप लोग को एक और सबसी बड़ी इस बेल पत्ते की बात मैं आप लोग को बता देता हूं बेल के पत्तों को यदि आप रोजाना कुचल करके उसका रश निकाल करके उसमें पानी मिला करके और एक चमच मिसरी का पाउडर मिला करके घोल करके उसका सर्बत बना करके पीते हो तो यह आपकी अंदर जितनी भी मसाने की गर्मी होती है जो किसी इस्त्री लड़की या फि कारी करता है इस तरह से सर्वत पीने पर तो आपकी जितनी भी मसाने की गर्मी रहेगी उसको यह सांथ कर देता है बेल पत्ते का सर्वत और जो काम सकती को कंट्रोल नहीं कर सकता अपने आप उपर सयम काबू नहीं रख सकता उनको निस्चित रूप से बेल पत्ते का रस सेव मित रह पाओगे आपके अंदर काम सकती कूट कूट के भरी रहेगी लेकिन आपको उसे कंट्रोल करने का भी छमता आपके पास रहेगा क्योंकि आपके दिल, दिमाग, गुर्दा, लिवर, किड्नी हर चीज समानने रूप से काम करेगा, कंट्रोल में रहेगा, कहीं बाद पी लेनात का परसाज समझ के खाई या फिर किसी भी अचुक अवसधी की तरह खाई ये, आपको निस्चित रूप से कारी करेगा, आपको बहुत ही ज़्यादा इससे फायदा होने वाला है, क्योंकि इसका सिवन करने से आपका चरवी भी आपको कभी बढ़ता हुआ नहीं दि का दर्द कभी नहीं होगा, मतलब मैं बात करूँ तो बेल पत्र सिर्प दो तिन बेल पत्र खाने से आपके सरीर में इतने फायदे होने वाले हैं, कि आप सोच कर भी नहीं सोच सकते, इसलिए सोचिए मत बेल पत्तों का सेवन सुबह पराता काल, खाली पे ऐसा भी चाहें वैसा खा सकते हैं अगर मधुमेह के रोगी है पहले से डाइबिटीज है आपको तो आपको मिस्री मिला करके नहीं लेना है बस इसी बात को धियान में रखना है बाकि आप अच्छे से प्रियोग करें खाए पिए और देनिक जिवन में बेल पत्ते का रस या बेल पत्ते को सा करी है और इसकी जो फायदे हैं आप लोग को समझ में आ गया होगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलता हूं किसी और अच्छी नई आउस अधी वीडियो के साथ तब तक लिए आप अपना ख्याल रखिए खूस रहिए नमस्कार जैहिंग जैच्छतिसगर्ड